प्यार का इम्तिहान।
दोस्तों, बॉलीवुड में एक से बढ़कर एक खूबसूरत एक्ट्रेस आई और उन्हीं में से एक थी खूबसूरत आंखों वाली Actress Sarika Thakur। लेकिन खूबसूरत चेहरे की तरह सारिका की किस्मत खूबसूरत नहीं रही। सारिका की प्रोफेशनल लाइफ जितनी खूबसूरत रही, उनकी पर्सनल लाइफ उतनी ही मुश्किलों भरी। कभी शादीशुदा एक्टर से दिल लगा लेने वाली इस एक्ट्रेस को पहले पिता ने छोड़ा, फिर माँ ने अपने लालच के लिए बेवफाई की और फिर पति और बाद में बेटियों ने भी मुंह मोड़ लिया। भले ही सारिका अपनी बेटियों के साथ दिख जाती हैं, लेकिन अपनी जिंदगी का ज्यादातर समय उन्होंने अकेलेपन में ही गुजारा। घर परिवार को चलाने की जिम्मेदारी सारिका को पाँच साल की उम्र में ही इंडस्ट्री में ले आई। ना तो उन्होंने खुलकर अपना बचपन जिया और ना ही कभी स्कूल कॉलेज गई। बोल्ड फिल्मों में काम करने वाली सारिका को अपनी निजी जिंदगी में कई बोल्ड फैसले भी लेने पड़े। बिना शादी के ही उन्होंने दो बेटियां पैदा की। तो चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करते हैं Actress Sarika Thakur की। हेलो दोस्तों, अनटोल्ड स्टोरी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सारिका का जन्म 5 अक्टूबर 1960 को दिल्ली के एक मिडिल क्लास फैमिली में हुआ। सारिका जब 5 साल की थी तब उनके पिता परिवार को छोड़कर कहीं चले गए और तभी से वह अपने परिवार को संभालने के लिए कमाने लग गई। सारिका की माँ सारिका को लेकर मुंबई आ गई। उनकी माँ चाहती थी कि सारिका चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर फिल्मों में काम करे और वह बेटी को लेकर काम के लिए स्टूडियो वो प्रोडक्शन हाउस के चक्कर काटने लगी। उनकी मेहनत रंग लाई और 1967 में आई फिल्म मझली दीदी में सारिका ने छोटी बच्ची का किरदार निभाकर सभी का ध्यान अपनी तरफ खींचा। इसके बाद वो कई फिल्मों में नजर आई। बाल कलाकार के रूप में उनकी सबसे फेमस मूवी हमराज थी। सारिका को फिल्में भी मिली, बस काम और पैसे कमाने के चक्कर में वह स्कूल नहीं जा पाई। सारिका और उनकी माँ ने काफी संघर्ष किया। बस किराए के पैसे नहीं होते थे तो दोनों पैदल सफर करती थीं। लेकिन जब सारिका के काम को पहचान मिलने लगी तो माँ ने स्टूडियो में ही उनकी पढ़ाई शुरू करवा दी और टीचर्स उन्हें वहीं पर आकर पढ़ाने लगे। तेरह साल की उम्र में सारिका को राजश्री प्रोडक्शन की गीत गाता चल फिल्म से पहला लीड रोल का मौका मिल गया। फिल्म हिट हुई और सारिका चाइल्ड से लीड एक्ट्रेस बन गई। 1976 में आई फिल्म रक्षाबंधन में उनका किरदार काफी हिट रहा। इसके बाद उनके पास काम की लाइन लग गई। सारिका ने रजिया सुल्तान, बड़े दिल वाले, कैसे कैसे लोग, नास्तिक, मैं कातिल हूँ और ऊंचाई जैसी फिल्मों में काम किया। साल 1981 में आई उनकी फिल्म क्रांति आज भी क्लासिक फिल्मों में से एक मानी जाती है।
अस्सी के दशक में सारिका का नाम टॉप एक्ट्रेस में शुमार हो गया। Sachin पिलगांवकर के साथ उनकी जोड़ी को काफ़ी पसंद किया गया। इस दौरान दोनों की नज़दीकियां बढ़ी। दोनों शादी भी करना चाहते थे, लेकिन उनकी मां ने ऐसा नहीं होने दिया, क्योंकि वह चाहती थी कि उनकी बेटी अपने करियर पर फोकस करे, इसलिए यह रिश्ता आगे नहीं बढ़ पाया। सारिका की मां बेटी के मैनेजर के तौर पर काम करती थी। बेटी कौन सी फिल्म करेगी और कितनी फीस लेगी, इसका फैसला भी उनकी मां के हाथ में ही था। दोनों मां बेटी ने मिलकर खूब कमाई की और अच्छी खासी प्रॉपर्टी भी मुंबई में जोड़ ली। लेकिन जैसे जैसे सारिका को फेम मिलता गया, माँ का बर्ताव बेरुखा होता गया, या यूं कहें कि लालची होता गया। एक इवेंट के दौरान कहा जाता है कि सारिका की माँ ने उन्हें सरेआम थप्पड़ जड़ दिया था। दरअसल उस इवेंट को होस्ट सारिका करने वाली थी, लेकिन फैंस को ऑटोग्राफ देने के चक्कर में वह वहां देर से पहुंची थी। एक किस्सा दोनों की लड़ाई का यह भी मशहूर हुआ कि एक बार सारिका सेट पर अकेली थी तो डायरेक्टर ने बची पेमेंट उनके हाथ में दे दी। सारिका ने उस पैसे से शॉपिंग कर ली, जिसकी खबर जब उनकी मां को हुई तो उन्होंने सारिका को बहुत डांटा। वहीं एक बोल्ड सीन को लेकर भी वह आग बबूला हो गई थी, जिसे लेकर दोनों में काफ़ी लड़ाई हुई और सारिका घर छोड़कर चली गई। मज़े की बात तो यह थी कि जब सारिका अपने लिए घर ढूंढ रही थी तो उन्हें पता चला कि जहां वह घर ढूंढ रही है वहां उनके छह अपने घर हैं। माँ ने सारिका की कमाई से खूब प्रॉपर्टी जोड़ रखी थी, लेकिन सारिका के नाम कुछ भी नहीं था। सारिका को काम की ज़रूरत थी। इस दौरान उन्होंने सुभाष घई की फिल्म विधाता की, जिसमें वह बोल्ड हीरोइन के रूप में नजर आईं। फिल्म हिट रही और सारिका का काम भी काफ़ी पसंद किया गया। बहुत कम लोग जानते हैं कि सारिका की कमल हासन से पहले कपिल देव से शादी होने वाली थी। मनोज कुमार की वाइफ ने दोनों को एक इवेंट के दौरान मिलवाया था। वो चाहती थी कि सारिका कपिल देव से शादी कर ले, लेकिन यह बात आगे बढ़ती उससे पहले ही कपिल देव अपनी एक्स गर्लफ्रेंड के पास वापस लौट गए। रिश्ता बनने से पहले ही टूट गया और सारिका अपने काम में बिजी हो गई। उसी दौरान उनकी मुलाकात साउथ स्टार कमल हासन से हुई, जो उन दिनों मुंबई नगरी में काम कर रहे थे। दोनों की दोस्ती बढ़ी और दोनों ने अंधेरी में अपना फ्लैट खरीद लिया। हालांकि कमल हसन पहले से ही शादीशुदा थे और तलाक का प्रोसीजर चल रहा था कि वह सारिका के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहने लगे।
लिव इन में वह प्रेग्नेंट हुई और shrutihasan को पैदा किया। कमल हसन ने उन्हें शादी के लिए कहा, लेकिन सारिका ने मना कर दिया और कहा कि वह दूसरे बच्चे की जन्म के बाद ही शादी करेंगी, नहीं तो उनका पहला बच्चा नाजायज कहलाएगा। फिर उनकी दूसरी बेटी akshara hasan हुई तो दोनों ने शादी कर ली। सारिका ने करियर छोड़कर कमल हसन के साथ चेन्नई जाने का फैसला किया। शायद यहीं से सारिका ने यह एक गलत फैसला लिया। दरअसल अपने पीक पर पहुंचे करियर को सारिका ने छोड़कर कमल के साथ चेन्नई जाने का फैसला किया। सारिका ने पति कमल हसन की फिल्मों में बतौर कॉस्ट्यूम डिजाइनर काम किया। चाची 420 और हे राम में उन्होंने कॉस्ट्यूम डिजाइन किए। हे राम के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड भी दिया गया, लेकिन ये रिश्ता लंबा नहीं चला। कमल के साथ रहने के दौरान ही सारिका महसूस करने लगी कि ये रिश्ता लंबा नहीं चलने वाला। फिर कुछ साल बाद वही हुआ जिसका सारिका को डर था। कमल उन्हीं की एक सहेली के प्यार में पड़ गए। यह सहेली गौतमी थी, शादीशुदा गौतमी। कमल और सारिका की यह शादी ज़्यादा समय तक नहीं चल पाई, जिसके बाद कमल और सारिका साल 2004 में अलग हो गए। बता दें कि गौतमी ने एक बिजनेसमैन से लव मैरिज की थी, लेकिन एक साल के अंदर ही दोनों अलग हो गए और तलाक ले लिया। इस रिश्ते से उन्हें एक बेटी ज़रूर हो गई थी। गौतमी अक्सर सारिका के साथ उसी घर में रहने लगी। सारिका को अंदाज़ा भी नहीं हुआ कि उनके खास दोस्त के साथ पति की नज़दीकियां बढ़ने लगी हैं। आखिरकार जब ये मामला उजागर हुआ तो सारिका बहुत अपसेट हो गई। ये सब होता देख सारिका बहुत दुखी और परेशान रहने लगी। सारिका ने चेन्नई में फ्लैट की बालकनी से नीचे छलांग लगा दी। इस दौरान उन्हें काफ़ी चोटें आई और साथ ही तीन महीने तक उन्हें अस्पताल में रहना पड़ा। हालांकि इसके बाद जब वह लौटी तो यह तय कर चुकी थी कि वह कमल की ज़िंदगी से निकल जाएगी। वो ज़रूरी भी हो चुका था क्योंकि गौतमी के साथ कमल का दबा छिपा प्यार अब साफ तौर पर सामने आ चुका था। सारिका ने कमल हासन का घर छोड़ दिया और बेटियों के साथ मुंबई शिफ्ट हो गई, लेकिन दोनों बेटियां अपने पिता के साथ रहना चाहती थी। मुंबई आने के बाद सारिका ने अपने पिता से मिलने की कोशिश की, लेकिन माँ से नहीं, और प्रॉपर्टी पाने के लिए केस लड़ा। माँ अपनी सारी प्रॉपर्टी उनकी देखरेख करने वाले एक नौकर के नाम कर गई। इस केस में आमिर खान ने सारिका की काफ़ी हेल्प की थी, लेकिन इसके बावजूद सारिका अपनी ही प्रॉपर्टी अपने ही नौकर से हार गई। सारिका एक बार फिर से काम की तलाश में लग गई। उन्होंने परजानिया नाम की इंग्लिश मूवी में भी काम किया, जिसमें उनके सपोर्टिंग रोल को काफ़ी पसंद किया गया।
इसके लिए सारिका को नेशनल अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। सारिका ने कई फिल्मों और टीवी सीरियल्स में भी काम किया है। वह फिल्म ऊंचाई में भी नजर आई थी। उन्होंने बार बार देखो पुरानी जीन्स, जब तक है जान और हरे पुत्र जैसे फिल्मों में भी काम किया है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।